हेलो दोस्तों, आज Bihar public subordinate service commission BPSSC ने बिहार दरोगा भर्ती 2019 जो मुख्य परीक्षा हुआ था उससे रिलेटेड नोटिस जारी किया है। हम लोग नोटिस देखेंगे और मैं आपको बताने वाला हूं कि बिहार के सभी जो अलग अलग आयोग है, जैसे बी BPSSC हुआ, बीएसएससी हुआ, यहाँ तक कि सीएसबीसी हुआ, ये अपने मनमानी कर रहे हैं और लोगों को धमका रहे हैं। इनको इतना पावर मिल गया है कि लोगों को धमका कर सोच रहे हैं कि अपना ये आवाज़ बुलंद करे और जो लोग आवाज़ उठा रहे हैं उस आवाज़ को दबाया जा सके। लेकिन ऐसा होगा ना, फाइनली इनको ही दबाना पड़ेगा और वैसा असर दिखने भी लगा है, क्योंकि डर जब लगता है ना तो लोग बौखला जाते हैं और वही बौखलाहट अब सामने आ रहा है। ठीक, BPSSC ने बिहार दरोगा में जो बार बार ये बात उठ रहा था कि लगातार कैसे हर पेज में रिजल्ट हुआ है, कुछ पेज में तो एकदम मतलब समझिए कि एक से लगाकर दस तक लगातार रिजल्ट हुआ है, ऐसे क्यों रिजल्ट हुआ है, और कुछ में तो रिजल्ट आपको दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये आपको इससे रिलेटेड दैनिक भास्कर ने एक अपना न्यूज़ छापा था, संयोग या सेटिंग, उसी के लिए ये आपको नो, नोटिस जारी किया गया है। पहले भी नोटिस जारी किया गया था नौ फरवरी को और आज बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को जारी किया गया है। देखिए, मैं ये वीडियो उस पर्पज से बना रहा हूं कि जो आगे दरोगा भर्ती अभी 2020 होगा, हो सकता है कि उसमें भी ऐसा ही कुछ रवैया देखने को मिले, तो कम से कम अभी से अभी दबाव नहीं बनाया गया तो जो पढ़ने वाले स्टूडेंट है वो बाहर हो जाते हैं और जो नहीं पढ़ने वाले स्टूडेंट है अगल बगल पूछकर वो पास हो जाते हैं। हमने ये कभी नहीं कहा कि दरोगा का पेपर आउट हुआ है। हम बार बार ये बात को उठाते चले हैं कि दरोगा का पेपर आउट नहीं हुआ है, दरोगा के जो अंदर परीक्षा लोग ले रहे थे, इसकी परीक्षा जो स्टूडेंट दे रहे थे, कहीं ना कहीं वही गड़बड़ी हुआ है और उसका साक्ष्य भी मैं आपको देने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले नोटिस मैं डाउनलोड कर कर आपको पढ़ा पढ़कर बता देता हूं कि इसमें क्या कहा गया है। ओवरऑल सभी लोगों ने नोटिस पढ़ लिया होगा, अगर नहीं पढ़े तो BPSSC के ऑफिशियल वेबसाइट से आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा तो ये लिखा गया है बिहार पब्लिक अवर सेवा आयोग द्वारा किसको, दैनिक भास्कर को, और ये कहा गया था कि जो आपने न्यूज़ निकाला था 18 जनवरी 2021 को आपको दैनिक भास्कर ने न्यूज़ निकाला था, सेटिंग या संयोग, इसको खंडन करने के लिए कहा गया था। टोटल आप पढ़िएगा तो इसमें यही दिया हुआ है कि खंडन करने के लिए कहा गया था, ठीक। लेकिन दैनिक भास्कर के कोई ये खंडन नहीं किया है न्यूज़, आप कोई भी खंडन नहीं कर सकता है न्यूज़, क्योंकि पिछली बार के दरोगा भर्ती देखिए, इस बार के दरोगा भर्ती देखिए, दोनों को कंपेयर कीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आखिर ऐसे क्यों रिजल्ट आया, ठीक। हम देखिए जो भी लड़कों का रिजल्ट हो गया है, मैं सभी पर उंगली नहीं उठा रहा हूँ, इस बात को ध्यान में रखिएगा। मैं बस ये कोशिश कर रहा हूँ, मैं आपको ये नोटिस दिखाकर कि देखिए अलग अलग आयोग जो है ये अपने तनसाही रवैया पर उतर चुके हैं और लोगों को आवाज़ बस बंद कराना चाहते हैं। उनको कोई भी ऐसा एविडेंस जो है वो स्टूडेंट कैसे ला कर दे। आप खुद ही बताओ कि अंदर अगर परीक्षा हो रहा है तो अंदर आप मीडिया को भेजो, अगर मीडिया को भेजोगे तभी तो पता चल पाएगा कि अंदर क्या हो रहा है, मीडिया को भेजोगे नहीं, ठीक। फिर अंदर का एक भी बाहर जो भी कार्बन कॉपी है बाहर नहीं आने दोगे, मीन्स की स्टूडेंट को कार्बन कॉपी भी नहीं दोगे तो कैसे होगा। हम ये पढ़कर आपको सुनाते हैं। देखिए, पत्र के आलोक में अपेक्षा की गई थी आपके द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र के संबंध में जो प्रमाण उपलब्ध है वो आयोग को उपलब्ध कराएंगे और यदि प्रमाण उपलब्ध नहीं है तो समाचार खंडन के समाचार पत्र में करेंगे, मीन्स की समाचार को खंडन करेंगे। इतने दिन बीतने के बाद भी आपके द्वारा आयोग के संपर्क कर और अपना पक्ष रखने के प्रयास नहीं किया गया। ऐसी परिस्थिति में अधि हस्ताक्षरी द्वारा आपसे दूरभाषा वार्ता पर आपका पक्ष जानने की कोशिश की गई। आपके द्वारा बताया गया कि आपने न तो आयोग के पत्र के उत्तर देंगे और न ही समाचार पत्र का खंडन करेंगे, समाचार पत्र दैनिक भास्कर में में करेंगे, ठीक। तो ये आपको दैनिक भास्कर जो है इनके द्वारा आयोग द्वारा फोन भी किया गया दैनिक भास्कर को और बोला गया कि आप बताइए कि इस बारे में आपके पास सबूत है। आप खुद ही बताइए कि दैनिक भास्कर सबूत दे रहा है, रिजल्ट में सबूत दे रहा है कि देखिए रिजल्ट ऐसे क्यों हुआ है। आपको पता होगा, मैं पूरा आपको एविडेंस दूंगा, मैं आपको एक अलग से वीडियो भी बनाऊंगा, उसमें पूरा एविडेंस दूंगा कि देखिए इस इस सेंटर पर क्या क्या हुआ है, पूरा सेंटर वाइज मैं बताऊंगा, क्योंकि ये सभी मुख्य परीक्षा के स्टूडेंट थे, सभी प्रीलिम्स एग्जाम कहीं ना कहीं पास किए थे, ऐसा तो था नहीं कि प्रीलिम्स एग्जाम वाले थे, ये मुख्य परीक्षा के थे, तो कहीं ना कहीं सब पर उंगली उठा पाना ये आपको मुश्किल का खड़ा कर देगा। यहाँ पर देखिए, आपसे वार्ता के बाद यह स्पष्ट हुई कि आपने उक्त समाचार बिना किसी प्रमाण पत्र के प्रकाशित किया है। बहाली एक संवेदनशील मुद्दा है, बिना किसी प्रमाण पत्र के आधार पर इस तरह के समाचार पर झूठे एक फर्जी समाचार के श्रेणी में माना जाएगा। ऐसा फर्जी प्रकाशित कर आपने आयोग की विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह उठाने की कोशिश की है। ऐसे फर्जी और झूठे समाचार पर अपने समाचार पत्र को प्रकाशित रखने से स्वयं को विश्वसनीयता प्रभावित करेगी। एक राज्य स्तरीय समाचार पत्र का उद्देश्य समाचार के माध्यम से सच्चाई को जनता के सामने लाना है, परंतु दुखद है कि आपने झूठा और फर्जी समाचार प्रकाशित कर प्रतियोगिता के मूलभूत सिद्धांतों का उल्लंघन किया है। इसी पर इसी प्रकार सोशल मीडिया और यूट्यूब के छोटे छोटे तथाकथित समाचार चैनल ने षड्यंत्र के तहत दरोगा बहाली की धांधली को लेकर लगातार समाचार समाचार बना रहे हैं, जिसके लिए उनके पास कोई प्रमाण पत्र नहीं है, क्योंकि वे धांधली बात बात तो करते हैं लेकिन कोई प्रमाण पत्र नहीं दिखाते। ऐसे पर, ऐसे प्रकार के एक स्वघोषित छात्र नेता साजिश के तहत दरोगा बहाली में धांधली की बात करते रहते हैं, ठीक। तो ये टोटल आपको बताया गया है, कुछ लड़कों पर निशाना साधा गया है, कुछ यूट्यूब चैनल पर निशाना साधा गया है जो बार बार इस बात को आवाज़ उठाते हैं कि धांधली हुआ है। मैं यहाँ पर टोटल आपको पूरा मामला समझा रहा हूँ, ठीक। देखिए ध्यान से समझिएगा, पूरा मामला आपको पूरा अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए ये जो नोटिस जारी किया गया है एक प्रकार का धमकी है, ठीक। और BPSSC अपने आप को साफ सुथरा बताने की कोशिश कर रहा है। इनको दिया गया था एविडेंस प्रीलिम्स एग्जाम में जब हुआ था, प्रीलिम्स एग्जाम का पूरा पूरा एविडेंस दिया गया था कि देखिए, लेकिन एक भी कार्रवाई नहीं किया गया। ये हो गया कि मेरे हाथ में लाठी है तो मेरा ही चलेगा, वही वाला आपका कहावत है यहाँ पर कि मेरे हाथ में लाठी तो मेरी ही भैंस होगी, ये कहावत है ना, तो वही है कि ये कह रहे हैं कि हम जो बोल दें वही सही हो जाएगा, हम जांच करेंगे, अपने चोरी को अपना जांच करना ये कहाँ तक सही है। आयोग बोल रहा है कि मैं, मेरे अगर गड़बड़ी हुई है तो मैं खुद जांच करूंगा, ये कहाँ तक सही है। ये खुद का एसआईटी टीम बनाना और जांच करना आप, आप समझ सकते हैं सही है। फिर मैं क्या बताना चाहता हूँ, मेरा जो मतलब है बताने का यहाँ पर यह देखिए कि मैं किस बात के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ, ठीक। आपने पेपर आउट नहीं हुआ, बात सही है, ठीक, लेकिन क्या आपने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन किया? सोशल डिस्टेंसिंग आपने कोरोना काल के समय ना एग्जाम लिया है, आपने आप पिछले 2020 में एग्जाम लिया है, आपको 29 नवंबर 2020 को एग्जाम हुआ है, तो क्या उसमें डिस्टेंसिंग पालन किया गया था? क्या प्रीलिम्स एग्जाम में डिस्टेंसिंग पालन किया गया था जब उस समय कोरोना नहीं था? हाँ किया गया था, एक बेंच पर एक स्टूडेंट बैठाए गए थे और काफी काफी उन दोनों में बीच में दूरी था। लेकिन इस बार जब एग्जाम मुख्य परीक्षा का हुआ तो क्या इसमें बायोमेट्रिक हुआ? कोई नहीं हुआ। क्या इसमें सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हुआ? नहीं हुआ। एक बेंच पर दो दो लोगों को बैठाया गया और इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, छोटा छोटा भी बेंच था बहुत जगह तो, और वो दोनों लोग एक दूसरे में बात करते हुए पीछे आगे सभी बात करते हुए ये अपने एग्जाम दिए हैं। इसी के कारण जो हुआ है रिजल्ट प्रभावित हुआ है। रिजल्ट प्रभावित करने का मतलब कट ऑफ आगे गया है, क्योंकि जब एक दूसरे से लड़के पूछेंगे तो किसी का आपको हिस्ट्री सही होगा तो किसी का ज्योग्राफी सही होगा, एक दूसरे के जब बता देंगे ओबीसी से बात है उनका रिजल्ट आएगा, और जो लड़का ईमानदारी पूर्वक अपना एग्जाम दे रहा है उसका रिजल्ट नहीं आएगा। सबसे बड़ा कटअप बढ़ाने का मुख्य कारण यही है। और मैं वीडियो बनाने से पहले जब रिजल्ट नहीं आया तो उस समय पहले एग्जाम आपको जब हुआ था उसके एक दिन बाद ही मैंने बता दिया था कि कटअप काफी हाई जाएगा। इतना कटअप जाना, आप समझ सकते हैं कि पचहत्तर कटअप जाना कोई मामूली बात नहीं है, जिसमें से पच्चीस से तीस क्वेश्चन तो इतना हाई लेवल का था कि कोई अरे गहरे नहीं लगा सकता है। फिर यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक, प्रारंभिक परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा में आप देखिएगा कि सोशल डिस्टेंसिंग सोशल डिस्टेंसिंग करने का मतलब कि एक स्टूडेंट के दूसरे स्टूडेंट के बीच में काफी अच्छा खासा दूरी किया गया था, लेकिन कोरोना काल में जब दूरी होना चाहिए तो उस समय दूरी नहीं हुआ था। दूसरा नंबर, आपने गृह जिला सेंटर दिया था। जब गृह जिला सेंटर आप देते हैं तो मुख्य बात यही होता है कि गृह जिला सेंटर में ऐसे धांधली होता है, ठीक, बहुत से ऐसे निकल कर खबर आए हैं। सीएसबीसी भी, सीएसबीसी भी बार बार बोल रहा था कि हमारे परीक्षा में धांधली नहीं हुआ है। सीएसबीसी ने कुछ दिन पहले ही माना कि नहीं, साढ़े छह सौ ऐसे कैंडिडेट पकड़ाए हैं जो कि स्कॉलर टप पर बैठे थे, और ऐसे कैंडिडेट बहुत से हैं जो कि फिजिकल भी देने नहीं आए हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस बड़े स्तर पर धांधली चल रहा है, और ये सभी एजुकेशन माफियों का है। अगर कोई भी ऐसे वीडियो बनाया जाता है तो उसको धमकी कर दिया जाता है और बार बार ऐसे काम किया जाता है कि आप चुप हो जाओ, ठीक। पिछली बार की भर्ती देखिए, पिछली बार की आप निकालिए, पिछली बार की भर्ती निकालिएगा तो उसमें मेंस में ज्यादा ही लड़कों को सिलेक्ट किया गया था, कोर्ट का निर्देश था, मेंस में ज्यादा लड़कों को सिलेक्ट किया गया था। फिर भी देखिएगा इस तरह से रिजल्ट नहीं गड़बड़ाया था, जबकि पिछली बार भी ऐसा हुआ था, लेकिन इस तरीके से रिजल्ट इतने बड़े स्तर पर नहीं हुआ था, ठीक। अब देखिए ओएमआर सीट, ओएमआर सीट तो आपको किसके लिए दिया जाता है? ओएमआर सीट की जो कार्बन कॉपी है वो तो स्टूडेंट को दिया जाता है कि बाद में उसका अगर रिजल्ट गड़बड़ाता है तो वो मिला सकता है ना। आप ओएमआर सीट जारी करते हैं और बोल रहे हैं कि मुझको एविडेंस दीजिए ना, ओएमआर सीट जारी करते हैं, आरटीआई लड़का लगाते हैं तो आरटीआई का आप जवाब भी नहीं देते हैं। इस बात को ध्यान में रखिएगा, लाखों लाखों स्टूडेंट ने बिहार सीएसबीसी को आरटीआई लगाया था कि मेरा बता दीजिए कि मेरा स्कोर कितना है, कभी नहीं अभी तक बताया गया। ये क्या, ये इस तरीका से जो आयोग का रवैया है ये सही रवैया है? नहीं रवैया है। यहाँ पर बस तानाशाही चल रहा है अलग अलग आयोग का, और अपने आप को सर्टिफिकेट देने में जुटे हैं कि नहीं हम स्वच्छ हैं तो हम बढ़िया से एग्जाम ले रहे हैं, तो हम साफ सुथरा एग्जाम ले रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि कहीं कहीं परीक्षा केंद्र पर आप देखिएगा इस बार मुख्य परीक्षा में पाँच सौ स्टूडेंट है ना, पाँच सौ स्टूडेंट में कहीं कहीं ढाई सौ रिजल्ट हो गया है। ये हम दिखाएंगे आपको, पूरे एविडेंस के साथ दिखाएंगे। और कहीं कहीं देखिएगा पाँच सौ में सौ रिजल्ट भी नहीं हुआ है। तो आखिर ऐसे क्यों हो सकता है? ऐसे होने का मुख्य कारण यही है कि कहीं कहीं आपको बहुत छूट मिला है और वही छूट का लोग फायदा उठाया है। सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हुआ था, लोगों के बीच में दूरी नहीं बना था और एक दूसरे को बात कर कर यह रिजल्ट आया है। बहुत से ऐसे कैंडिडेट और लड़कियों का भी रिजल्ट आया है जिनका रिजल्ट नहीं आना था, वो बस समझिए कि नहीं आना था और उनका भी रिजल्ट आया है और अच्छा खासा स्कोर कर कर आई है। बस यही कि एक दूसरे से पूछ कर, ये आंखों देखा हाल है। अब नहीं, अब, अब बोलिएगा कि एविडेंस दीजिए, आप वीडियो जारी किए, जब वीडियो रिकॉर्डिंग किए हैं, जब वीडियो रिकॉर्डिंग करवाए हैं तो एक वीडियो जारी कर दीजिए अपने आयोग के वेबसाइट पर। ऐसा है तो एक वीडियो जारी कर दीजिए और दिखा दीजिए कि हाँ हाँ सोशल डिस्टेंसिंग था, लोग एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे और ऐसा ऐसा हुआ है। ऐसा कुछ नहीं हुआ है, ना वीडियो आपको जारी किया गया है, ना ये अपने आप को बोल रहे हैं कि आप हमको लाकर बताइए कि लोग बताएं, स्टूडेंट बताएं, यूट्यूब वाले बताएं, आपको समाचार पत्र वाले बताएं, लेकिन ये अंदर नहीं जाने देंगे, अब फिर भी बताएं, ठीक। ये कार्बन कॉपी नहीं जारी करेंगे फिर भी बताएं, ठीक। बस ये एक तानाशाही रवैया है और कुछ नहीं है, ठीक। हम बार बार इस बारे में इसलिए वीडियो आपको बनाते हैं कि आगे की जो भर्ती है वो तो कम से कम फ्रेश और स्वच्छ भर्ती हो, क्योंकि जो दरोगा है ना ये बड़ी बहुत बड़ा पोस्ट होता है, सेंसिटिव पोस्ट आता है, लोग इसे इग्नोर ना कीजिएगा, क्योंकि अगर दरोगा अच्छे से अपना लिख देता है ना एफ आई आर, तो कोर्ट के न्यायाधीश भी होते हैं ना सुप्रीम कोर्ट को, उसे नहीं काट सकते अगर ईमानदारी पूर्वक लिख देता है। अब इस तरह से भर्ती होगा तो आप समझ सकते हैं कि क्या हाल होने वाला है, ठीक।
तो यही मेरा मकसद था वीडियो बनाने का। ये आप देख सकते हैं, मैं बोला हूँ ना कि पूरा एविडेंस दूंगा, मैं आपको एविडेंस दिखाने वाला हूँ। लेकिन आप कहिएगा कि ये तो आयोग को ले या कर देने की चाहिए, आयोग कुछ नहीं करेगा। प्रीलिम्स एग्जाम में भी एविडेंस दिया गया था, कुछ नहीं किया गया था। वो बस इस बात के लिए वो बार बार मैंने बोला ना, बार बार नोटिस इसी बात के लिए निकाला जाता है कि ये अपना बस स्वच्छ अपना पक्ष रख सके, लोगों को गुमराह कर सके। बहुत से लड़के ईमानदारी पूर्वक Mains Exam में पास हुए, मैंने नहीं बोला कि किसी ने चोरी किया है, लेकिन बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें पास नहीं होना चाहिए तो वो भी पास हुए हैं, और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें पास होना चाहिए था वो नहीं हुए हैं। यही सबसे बड़ी दुख की बात है। और सबसे बड़ी बात कि अंदर ये जो हुआ है ना, ये अंदर ही घोपलाबाजी बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक। बाकी आप समझ सकते हैं मेरे वीडियो बनाने का मकसद क्या था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और जितना हो सके इसे शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।